Collenchyma के बारे में आते हैं। Chlorenchyma parenchyma with chlorophyll, लेकिन ये अलग है, ये है collenchyma. ये क्या है? Collenchyma. देखो कैरेक्टरिस्टिक्स, इसकी पहले कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ लेते हैं क्लोरनकाइमा की। टिश्यू रेस्पॉन्सिबल फॉर फ्लेक्सिबिलिटी, आप इसको फ्लेक्सिबल टिश्यू के नाम से भी जान सकते हो, क्योंकि ये काम ही क्या करता है, प्लांट को फ्लेक्सिबल बनाने का काम जो है, जो ठेका ले रखा है वो क्लोरनकाइमा ने ले रखा है। जब भी प्लांट के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी कम हो, आप क्लोरनकाइमा को जाकर पकड़ लेना, ठीक है। अब सुनो, सपोर्टिंग एंड स्ट्रेंथ, पहला है टिश्यूज, फ्लेक्सिबल टिश्यू है तो फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करेगा। दूसरा फ्लेक्सिबल टिश्यू है तो थोड़ी बहुत स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड करेगा। हम्म, और एलोंगेटिंग लिविंग सेल्स, इसकी जो सेल्स होती है वो एलोंगेटिंग होती है, मतलब थोड़ी बहुत लेंथ वाइज होती है। आप मतलब आप कह सकते हो वो स्क्वायर शेप नहीं होती, वो सिलेंड्रिकल शेप होती है, एलोंगेटेड होती है। Irregular thickening at corners, corners के ऊपर उसकी जो थिकनिंग है वो इरेगुलर होती है। एज ए इरेगुलर मतलब थोड़ी बहुत ज़्यादा थोड़ी बहुत कम, ऐसा फिक्स नहीं है, लेकिन हाँ थिकनिंग बहुत होती है, थिकनिंग होती है। वाई? फ्लेक्सिबिलिटी, समझो फ्लेक्सिबिलिटी। अगर एक बोन को एक बोन के साथ में बिना किसी ग्लू के चिपका दिया जाए, अपनी जो बोन्स हैं अपनी ह्यूमन बीइंग की, वो एक दूसरे से बाय थ्रू एक मटेरियल के द्वारा जुड़ी हुई है। अगर वो मटेरियल इतना ज़्यादा ना हो और बोन्स के बीच में सिर्फ पॉइंट मटेरियल हो और दोनों बोन्स जुड़ जाए तो मूवमेंट इतना अच्छा नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर मटेरियल ज़्यादा है चिपकाने वाला तो अपन मूवमेंट ज़्यादा कर सकते हैं। हम्म, तो बस वही है कि उसके अंदर इरेगुलर थिकनिंग पाई जाती है कॉर्नर्स में। कॉर्नर्स में क्यों? क्योंकि बेंडिंग के काम आते हैं। लेस इंटरसेलुलर स्पेस, सेल्स के बीच में जो स्पेस है वो अकॉर्डिंग टू पैरेन्काइमा या फिर पैरेन्काइमा की तुलना में बहुत ज़्यादा कम होता है। कहाँ पे पाई जाती है? Leaf stalk below the epidermis. Epidermis की जो लीफ, मतलब लीफ स्टॉक, लीफ की जो पत्तियां होती है ना, मतलब लीफ जहाँ से उगती है उसकी epidermis से पहले ये पाई जाती है, लीफ बेंडिंग में पाई जाती है, आप कह सकते हो लीफ बेंड होती है ना उसमें। एक्सपेंडेड लीव्स, एक्सपेंडेड लीव्स मतलब जो लंबी लंबी लीव्स होती है ना उनके अंदर भी ये पाई जाती है। स्टेम एपेक्स, स्टेम एपेक्स यानी स्टेम की जो ऊपरी भाग होता है ना, आप देखते हो कि प्लांट जो है जब वो ग्रो होता है तो आप देखते हो ऊपर, ऊपर का जो पार्ट है उसका वो एज ए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, उसको आप कैसे भी मुड़ा सकते हो, है ना। <coughs> देखो collenchyma का आपके पास डायग्राम आ चुका है। इधर देखो ये इसकी सेल्स है, हम्म, ये वैक्यूल्स भरे हुए हैं इसके अंदर, सेल्स है, और सेल्स में आप देख रहे हो ये इरेगुलर थिकनिंग, ये पर्पल कलर के डॉट्स आपको दिख रहे होंगे, ये क्या है? इरेगुलर थिकनिंग है, मतलब ये बेंडिंग के काम आएगी और इरेगुलर थिकनिंग है यहाँ पर देख सकते हो। तो ये इसकी पहचान है collenchyma की। अब लिख देना कैरेक्टरिस्टिक में।
अब फंक्शन क्या परफॉर्म करती है collenchyma, तो आप देख सकते हो अलो बेंडिंग स्टेम्स, स्टेम्स को बेंडिंग अलो करती है, प्रोवाइड मैकेनिकल सपोर्ट, और मैकेनिकल सपोर्ट भी प्रोवाइड करती है। मैकेनिकल सपोर्ट मतलब एज ए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नहीं, लेकिन हाँ मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करती है कि पत्तियां कोई खींच दे कोई मोड़ दे तो टूट ना जाए, तो उस तरीके से सपोर्ट प्रोवाइड करती है। Sclerenchyma के, sclerenchyma के ऊपर अपन आ जाते हैं, इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है। देखो अपन सारे टिश्यूज को एक ही नाम देकर चल रहे हैं। देखो पैरेन्काइमा को अपन ने नाम दिया food storage tissue, storing tissue. Collenchyma को अपन ने नाम दिया फ्लेक्सिबल टिश्यू। अब sclerenchyma को भी अपन नाम देंगे, वो क्या है, tissue responsible for stiffness in plant, है ना। ये एक तरीके से स्टिफनेस मतलब स्ट्रॉन्ग हार्ड, प्लांट को एकदम स्टिफ बनाने के लिए जो टिश्यू काम आता है वो sclerenchyma है, ठीक है। इसको नाम क्या दे सकते हो आप, हार्ड टिश्यू, हार्ड टिश्यू इसको नाम आप दे सकते हो, क्योंकि ये प्लांट को एकदम हार्ड बनाने का काम आता है। प्लांट को अगर अपराइट ग्रो करना है, प्लांट को मजबूत बनाए रहना है स्टेम्स को, sclerenchyma उसके लिए काम आएगी। लॉन्ग नैरो डेड सेल्स, आप इधर से ही अंदाजा लगा सकते हो क्योंकि ये बिल्कुल परमानेंट है, नो मूवमेंट नो नथिंग, तो आप कह सकते हो कि इसकी जो सेल्स है वो भी डेड होगी, डेड सेल्स, ठीक है। तो लॉन्ग नैरो यानी लंबी डेड सेल्स इसके अंदर होती है। Thicken, thickened cell wall made up of cellulose, इसकी जो सेल वॉल है वो मोटी होती है और मेड अप होती है सेलुलोज से। सेलुलोज एक हार्ड सब्सटेंस है जो कि प्लांट्स के अंदर पाया जाता है, जिसको पचाने की जो हिम्मत है वो और के अंदर नहीं है, ह्यूमन बीइंग उसको नहीं पचा सकता, वो प्लांट्स के अंदर ही पाया जाता है सेलुलोज, क्योंकि वो बहुत हार्ड होता है, ठीक है। देखो impregnated with lignin, impregnated with lignin, lignin क्या है, एक आप कह सकते हो वही हार्ड सब्सटेंस है जिससे वो, जिसकी सेल्स है वो इम्प्रेगनेटेड होती है, मतलब एक तरीके से जैसे पेरेंट प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है ना सेल्स के बाद, ऐसी लिग्निन होती है, लिग्निन की कवरिंग इनके अंदर होती है। Initially they are living and dead then dead in mature state, मतलब शुरुआत में तो ये लिविंग होती है क्योंकि ये मेरिस्टेमेटिक टिश्यू का ही तो पार्ट है, तो meristematic tissue at the mature state permanent में कवर हो जाती है, तो पहले तो ये लिविंग होती है लेकिन बाद में डेड हो जाती है। Simple pits are present, thickened cell wall. Simple pits मतलब छोटे छोटे जो पिट्स हैं, जो छोटे छोटे आप पिट्स के कहते हो, पिट्स यानी होते हैं गड्ढे, तो छोटे छोटे जो पिट्स हैं वो इनके अंदर पाए जाते हैं, इनकी सेल्स के अंदर वो पाए जाते हैं। No intercellular space, intercellular space नाम की कोई भी चीज नहीं है, अगर होती तो ये बेंड हो जाते, लेकिन होती ही नहीं है तो ये स्ट्रेट यानी स्टिफनेस, ठीक है, तो होती ही नहीं है तो ये हार्ड है, ठीक है, अगर होती होती तो फ्लेक्सिबल होते हैं, है ना, तो इसलिए ही sclerenchyma को हार्ड टिश्यू के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। अभी कोई मैं कोई ने बताया नहीं, लेकिन हाँ अपन इसको नाम दे सकते हैं, it is a hard tissue, stiff tissue in plant, ठीक है, which provide strength, which provide stiffness to the plant, ठीक है। टाइप्स, इसके भी दो टाइप्स होते हैं भाई साहब। देखो इसकी जो सेल्स है ना वो दो तरीके से पाई जाती है, एक तो होता है स्केलेरिड्स और एक है फाइबर्स। आपको इसके बारे में ज़्यादा नहीं पढ़ना है, आप देख सकते हो कि यह लॉन्गिट्यूडनल, हम्म, इसको आप कह सकते हो फाइबर्स, और ये है आपके क्या, स्केलेरिड्स, ठीक है। तो इस दो तरीके में ये आपको पाई जाती है। अब सुनो कहाँ पर पाई जाती है। अब देखो हार्डनेस प्लांट को किधर किधर चाहिए, एक तो उसको चाहिए, एक तो उसको चाहिए जैसे आपने फ्रूट खाया कभी, फ्रूट के ऊपर जो वॉलनट खाया आपने, को, कोकोनट खाया हो, ग्राउंड नट खाया हो, उसकी आउटर कवरिंग जो होती है वो बहुत हार्ड होती है, ठीक है, तो उसमें वो पाई जाती है। Hard covering of seeds and nuts, उनकी हार्ड कवरिंग के अंदर ये प्रेजेंट होती है। वीन्स ऑफ लीव्स, वीन्स मतलब जो ब्लड को लेके जाती है ना, वीन्स वही तो होती है, नहीं वीन्स ब्लड को लेके आती है। तो लीव्स के अंदर जो वीन्स है, आप कह सकते हो जो पैसेज है उसके अंदर ये पाई जाती है। कौन सा पैसेज? लीव्स के अंदर आपने देखा है कि ये लीव्स है और इसके अंदर ये लाइन होती है बीच में, और यहाँ पर ऐसी ऐसी होती है, तो ये तो नहीं, ये तो नहीं, ये तो नहीं, लेकिन हाँ जो वो बीच में लाइन होती है ना वो उसके अंदर ये पाई जाती है। क्यों? क्योंकि उसको अपन जब भी बेंड करते हैं तो वो आसानी से टूट जाती है। इसको अंदर स्टिफनेस होती है क्योंकि लीव्स को अपन को सीधा ग्रो करवाना है, ना कि राउंड, ठीक है, उसके अंदर स्टिफनेस होती है। Stem around vascular bundle, stems तने अराउंड वेस्कुलर बंडल्स, आप कह सकते हो जो प्लांट के अंदर जो वैक्यूल्स होते हैं वेस्कुलर बंडल्स, उसके जो स्टेम्स हैं आप कह सकते हो जो थिकनिंग वाला पार्ट है नीचे का उसके अंदर, ठीक है। अपराइट स्टेम्स में तो आपने देखा है कि वो होती है collenchyma क्योंकि वो फ्लेक्सिबल है, लेकिन नीचे की तरफ वेस्कुलर बंडल्स के अंदर स्टेम्स में कौन होती है, sclerenchyma. फंक्शन क्या होता है इसका? बेसिक एक फंक्शन है support, because dead cell nothing else work can we do, ठीक है, तो उसका काम ही ये है कि वो डेड है, तो उसका स्पेसिफिक फंक्शन भी खत्म हो जाता है और वो किस काम में रह जाती है, सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेंथ प्रोवाइड में, ठीक है। अब ध्यान रखिए थोड़ा सा, बहुत आसान है, ज़्यादा कुछ है नहीं, ठीक है। पैरेन्काइमा, collenchyma और sclerenchyma, इनका रिकैप देख लेते हैं एक बार। पूरी एक टेबल मैंने आपके लिए बनाई है। तो देखो सेल्स के बारे में पढ़ते हैं तो पैरेन्काइमा के अंदर लिविंग सेल्स होती है, क्लोरन, collenchyma के अंदर भी लिविंग सेल्स होती है, sclerenchyma के अंदर डेड सेल्स होती है एट द मैच्योर स्टेट, ठीक है। मैच्योर स्टेट के अंदर उसके अंदर डेड सेल्स होती है। अब डेड सेल्स क्यों होती है मैंने आपको बता दिया है, क्योंकि उसकी सेल्स स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के काम आती है, तो उनका कोई स्पेसिफिक फंक्शन रह नहीं जाता। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू से ये जो permanent tissue है वो डेवलप हुए हैं, तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू पहले से ही एट दी डेवलपमेंट स्टेट वो मेरिस्टेमेटिक है, लेकिन बिकॉज मैच्योरिटी स्टेट वो परमानेंट हो जाती है, ठीक है। इंटर सेलुलर स्पेस के बारे में अगर बात करें तो पैरेन्काइमा के अंदर बहुत ज़्यादा होता है, क्लोरेनकाइमा के उससे कम होता है, और sclerenchyma के अंदर अपन पढ़ के आए हैं कि होता ही नहीं है, क्योंकि स्ट्रेंथ प्रोवाइड करनी है भाई साहब, उसको फ्लेक्सिबिलिटी से कोई भी काम नहीं है। फंक्शन के बारे में पढ़ लेते हैं कि पैरेन्काइमा के अंदर पैकिंग टिश्यू, ये एक पैकिंग टिश्यू है, फोटोसिंथेसिस के काम आती है। और अरे ये क्या हो जाता है इसके अंदर, ये पैकिंग टिश्यू है, फोटोसिंथेसिस के काम आती है और स्टोरेज के काम आती है, फूड स्टोरेज का मेन फंक्शन है, ठीक है, पैकिंग टिश्यूज को कहते हैं। क्लोरनकाइमा, collenchyma की बात करें फंक्शन के में तो फ्लेक्सिबिलिटी इसका मेन फंक्शन है। और sclerenchyma के बारे में बात करें तो आप इसको बता सकते हो कि ये स्टिफनेस, सपोर्ट और प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। प्रोटेक्शन कैसे? स्टिफनेस आपने पढ़ लिया कि प्लांट को स्टिफनेस के काम आती है। सपोर्ट में आपने पढ़ लिया कि प्लांट्स को अपराइट ग्रो करवाने के लिए, लीव्स को स्ट्रेट करवाने के लिए इनकी सपोर्ट्स काम आती है। लेकिन प्रोटेक्शन क्या सर, प्रोटेक्शन क्या होता है? तो देखो प्रोटेक्शन मतलब जो आपने कभी वॉलनट खाया है, ग्राउंड नट खाया है, कुछ भी खाया है, ठीक है, कोकोनट खाया है, उसके अंदर जो एंडोस्पर्म होता है, जो वाइट वाइट आपने कोकोनट के अंदर पिया है, जो आपने मूंगफली खाई है, तो उसको बचाए रखने के लिए उसकी जो हार्ड कवरिंग है वो यूज होती है। तो प्रोटेक्शन, ठीक, मेन फंक्शन हो गया इसका। <clears throat> तो इसी के साथ में बात करते हैं कि पैरेन्काइमा एक पैकिंग टिश्यू है, क्लोरनकाइमा, collenchyma एक फ्लेक्सिबल टिश्यू है और sclerenchyma एक स्टिफ टिश्यू है, ठीक है। तो इधर अपना जो टिश्यूज का जो फंडा है वो क्लियर होता है। और नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन क्या पढ़ेंगे, अपन ने परमानेंट को कवर कर लिया, जो भी कौन सा परमानेंट, सिंपल परमानेंट, ठीक है। लेकिन अगर नेक्स्ट वीडियो अपन क्या पढ़ेंगे, कॉम्प्लेक्स परमानेंट के बारे में पढ़ेंगे। तब तक के लिए हमारे साथ बने रहिए और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना और सब्सक्राइब करके जरूर जाना। अपने हंड्रेड सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाले हैं और मैं चाहता हूँ जल्दी हो जाए, आपके लिए कुछ बड़ा सा धमाका लेके आएंगे, ठीक है। तो thank you for watching this video, bye, see you later, keep tracking. पढ़ेंगे कि epidermis जो है, अपन ने पहले पढ़ गया, अपने पहले जो वीडियो अब खत्म करी है अपन ने, जो अपलोड करी है, उसमें अपन ने देखा था कि पैरेन्काइमा एक स्टोरेज टिश्यू है आपका, ठीक है। स्टोरेज टिश्यू मतलब फूड टिश्यू है, ठीक है, जो आपको फूड स्टोर करता है, एनीवे कुछ भी store, food, water, nutrient, mineral, storage tissue है आपका पैरेन्काइमा। collenchyma आपका जो है वो है फ्लेक्सिबल टिश्यू, और sclerenchyma का आपने पढ़ा था कि ये है स्टिफनेस टिश्यू। लेकिन जो आज अपन पढ़ेंगे epidermis. Epidermis is a part of permanent tissue but it is a protective tissue. ये क्या है? ये प्रोटेक्टिव टिश्यू है। इसका काम क्या है? इसका काम मेनली यही काम है जो आपने अभी मेरे मुंह से सुना था, प्रोटेक्शन, ठीक है, इसका काम यही है। अब प्रोटेक्शन आप कहोगे कि सर सेल्स के अंदर आपने सेल वाले जो चैप्टर है उसके अंदर आपने पढ़ाया था कि जो सेल्स की आउटर मोस्ट कवरिंग है वो है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, और इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन, अ, एक चैनल के थ्रू काम करती है, ठीक है। वाटर का आउट करवाना, वाटर का इन करवाना, जो भी काम है वो सब प्लाज्मा मेम्ब्रेन करती है। तो वो भी एक प्रोटेक्टिव टिश्यू है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, यस हाँ, लेकिन वो सेल्स के बाहर होती है और ये प्लांट की पूरी बॉडी के बाहर होती है। मतलब आप कह सकते हो प्लांट्स की जो लीव्स है उसके पूरी आउटरमोस्ट जो कवरिंग है वो होगी epidermis, क्योंकि ये प्लांट को एज ए सेफ करेगी, सेल्स को भी बचाएगी, ऊपर से प्लांट्स के पार्ट्स को भी बचाएगी, और प्लांट्स के सारे पार्ट्स के अंदर epidermis प्रेजेंट होती है। देखो स्ट्रक्चर के अंदर अपन देखते हैं कि made up of single cell, single layer of cells. जो epidermis है वो सिंगल लेयर ऑफ सेल्स से मिलकर बनी होती है। आप मान सकते हो कि इसकी जो सेल्स है वो एक ही तरह की होती है, इसको और इसकी कवरिंग जो है ना वो एक के ऊपर एक होती है, विदाउट इंटर कैलोरी स्पेस और इंटरसेलुलर स्पेस। उनकी सेल्स के बीच में स्पेस नहीं होता क्योंकि ये प्रोटेक्टिव टिश्यू है। इनकी लेयर्स के बीच में स्पेस नहीं होता क्योंकि ये क्या है, प्रोटेक्टिव टिश्यू है। देखो स्ट्रक्चर कैसी होती है, made up of single layer of cell, single layer of cell आप कह सकते हो यस वन लेयर और मोर देन टू लेयर, बिकॉज लेकिन सिंगल टाइप ऑफ सेल, ठीक है। Cells are elongated fat, cells जो है ना वो इलोंगेटेड होती है, यानी वही स्क्वायर शेप या फिर आप कह सकते हो, अ, अ, कौन देखिए कौन उल्टी कर दो उसको, है ना, तो ऐसी शेप की सेल्स होती है, इलोंगेटेड होती है, फैट सेल्स होती है। फैट सेल्स मतलब मोटी सेल्स होती है, because protection is a main function of the epidermis, ठीक है। No intercellular space, intercellular space नाम की कोई भी चीज इसके अंदर नहीं होती, because it is has function to protect plants parts, plants cells, ठीक है। फाउंड कहां पर पाई जाती है? Outermost layer of plant parts, सारे प्लांट्स के आउटरमोस्ट पार्ट्स में, सारे पार्ट्स में epidermis पाई जाती है। हाँ, प्लांट्स के सारे पार्ट्स के आउटरमोस्ट कवरिंग में epidermis मेनली पाई जाती है। यस, पाई जाती है, जैसे कि लीव्स में पाई जाती है, फ्लावर्स में पाई जाती है, स्टेम्स में पाई जाती है, रूट्स में पाई जाती है, व्हाट एवर इट इज, ठीक है। हर जगह epidermis की कवरिंग होती है बिकॉज प्रोटेक्शन होनी चाहिए। फंक्शन क्या होता है इसका? फंक्शन क्या होता है? Protects, protects all parts of plant, सारे पार्ट्स प्लांट्स के जितने भी पार्ट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करना इसका मेन फंक्शन है, है ना। और plant of dry habits have thicker epidermis, यानी जो देखो जुकाम हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है, अपने पढ़ाई में कोई ज़्यादा दिक्कत होने नहीं वाली, गला ठीक है अपना, है ना, सही है ना, यस। कमेंट में जरूर लिखना, आप कमेंट में लिखते भी नहीं हो कुछ, ठीक है। और बहुत अच्छे अच्छे कमेंट आ रहे हैं मेरे को, कल बहुत अच्छे एक एक्स स्पेक्ट्रम नाम का जो है उसने बहुत अच्छा कमेंट किया था मेरे को और मेरे को बहुत अच्छा लगा। अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो मैं आपको दिल थैंक यू बोलना चाहता हूँ। और ऐसे ही आप सब भी कमेंट करिए ताकि मेरे को आपकी भावनाएं पता चले, ठीक है, क्योंकि मेरे को पता तो चले कि आपको जो वीडियो है वो काम आ रही है या फिर मैं फालतू में वीडियो बनाए जा रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। जो भी होता है वो एजुकेशन के पर्पज़ के लिए होता है। तो अपन अपने कंटिन्यू करते हैं सब्जेक्ट को कि पार्ट्स ऑफ ड्राई हैबिट्स, मतलब ड्राई हैबिट्स में जो प्लांट्स होते हैं ना, उनकी जो epidermis है वो थिकर होती है। एज ए थिकर मतलब उनको ज़्यादा प्रोटेक्शन चाहिए, because the sunlight can destroy their parts, है ना। सनलाइट जो है वो मेनली रोल अदा करती है अपना। ज़्यादा सनलाइट हुई तो ड्राई ड्राई हैबिट्स में वाटर रेजिस्टेंस करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। अगर वाटर प्लांट्स के पास नहीं है तो वो वैसे ही सूख के मर जाएंगे, ठीक है। तो epidermis बिकॉज मोटी होती है क्योंकि उनको वाटर रेजिस्टेंस करना होता है, और क्यों मोटी होती है क्योंकि उनको सनलाइट से बचना होता है और बहुत सारी जो भी चीज़ें हैं ड्राई वेदर्स में उन सबसे उसको बचना होता है, इसलिए epidermis उनकी क्या होती है, थोड़ी सी थिकर होती है, मोटी होती है, है ना। Present water loss, prevent water loss. और ड्राई एरियाज में मैंने आपसे जैसे कहा कि वाटर रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो वाटर लॉस के लिए epidermis थोड़ी मोटी होती है। और वाटर लॉस ना हो इसके लिए भी epidermis काम आती है। और जैसे प्लांट्स को वाटर स्टोर करना है, है ना, तो उसके लिए भी epidermis काम आती है। आपने देखा होगा कि प्लांट्स क्या है, कभी कभार रेनी सीजन्स में और एज ए अपने विंटर सीजन में प्लांट्स के पास वाटर ज़्यादा हो जाता है, तो वो स्टोमेटा के द्वारा, लीव्स के द्वारा, स्टेम्स के द्वारा अपने वाटर को आउट कर देते हैं। आप देखते हो कि लीव्स पर थोड़े थोड़े पानी की बूंद आ जाती है, आप कहते हो ओस जम जाती है, बिकॉज ओस भी जम जाती है, लेकिन जो प्लांट है अपने वाटर को बाहर भी कर देते हैं थ्रू epidermis, ठीक है। अभी अपन पढ़ेंगे, देखो वैक्सी, देखो epidermis on the aerial plants of aerial parts of plants secrete waxy secretion. यानी देखो ड्राई वेदर में जो प्लांट होंगे उनकी epidermis मोटी होगी because water resistance is important. लेकिन जो आप कह सकते हो एरियल जो प्लांट्स है उनकी epidermis जो है वो वैक्सी सिक्रेशन सिक्रेट करती है। क्यों? एरियल पार्ट्स ऑफ प्लांट्स मतलब जो प्लांट्स रूट नहीं, रूट नहीं, रूट तो नीचे आ जाती है ग्राउंड के, वो एरियल नहीं है। लेकिन एरियल मतलब रूट के ऊपर वाला जो पार्ट है वो एरियल पार्ट है, उसके अंदर जो पार्ट्स ऑफ प्लांट है वो वैक्सी सिक्रेशन करती है epidermis. क्यों करती है? क्योंकि आप देख सकते हो कि उसके लिए वैक्सी सिक्रेशन करना इसलिए जरूरी है उसको फंगीज से बचाना है प्लांट्स को। प्लांट्स के ऊपर आपने देखा होगा कभी ग्रीन कलर की फंगी लग जाती है तो उससे उसको बचाना है, ठीक है। उसके वाटर लॉस से उसको बचाना है, प्लांट के अंदर कोई इंजरी ना हो जाए उससे उसको बचाना है, और फंगी उससे बचाना है, ठीक है। आप इधर देख सकते हो सारी चीज़ें, ठीक है। Plants growing in desert have cuticle, मतलब जो डेजर्ट एरिया वाले प्लांट है उनके पास क्या होती है, क्यूटिकल लेयर कवरिंग होती है। अब क्यूटिकल लेयर कवरिंग क्या है, layer of cuticle is called cuticle, layer of cutin is called cuticle. Cutin एक सब्सटेंस है, जैसे आपने पढ़ा था लिग्निन, ठीक है, sclerenchyma के आपने लिग्निन को पढ़ा था, इधर आप क्यूटिकल को पढ़ रहे हो। आप कह सकते हो कि आपने स्केलन, sclerenchyma में आपने पढ़ा था कि उधर जो सेल्स है उसकी कवरिंग, आउटरमोस्ट कवरिंग पर लिग्निन की कवरिंग होती है, और लिग्निन क्या है, एक हार्ड सब्सटेंस है जो कि प्लांट को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। इसी तरीके से यहाँ पर क्यूटिन की कवरिंग होती है जो, और उस क्यूटिन की कवरिंग को अपन क्यूटिकल कहते हैं, और जो कवरिंग है वो आपको डेजर्ट एरिया में मिलेगी। क्यों, क्यों मिलेगी? क्योंकि water resistance most important. Cutin is waxy material and water resistance. आप कह सकते हो क्यू, क्यू, क्यूटिन क्या है, वैक्सी मटेरियल, मतलब वैक्स से मिलकर बना हुआ है और एक वाटर रेजिस्टेंस है। आप कह सकते हो वाटर ज़्यादा वेस्ट ना हो, डेजर्ट एरिया के अंदर बहुत ज़्यादा स्टोरेज हो वाटर की प्लांट के अंदर, इसलिए क्यूटिन उधर पाई जाती है। In leaves, in leaves epidermis cells form stomata. Epidermis की जो सेल्स है, epidermis outermost covering all the parts of plants, ठीक, तो ये क्या करती है, लीव्स के अंदर स्टोमेटा नाम की एक चीज को डेवलप कर देती है, because taking sunlight, taking oxygen from the outermost environment, तो इसलिए वो एक स्टोमेटा को, स्टोमेटा जो भी है उनको लीव्स के ऊपर फॉर्म कर देती है। आपने देखा होगा स्टोमेटा ऐसा होता है कुछ पियर शेप, ठीक है, है ना, तो उसके जो पियर शेप में जो आप कह सकते हो जो छोटे-छोटे होते हैं बगल-बगल में, वो होते हैं उनके क्या, गार्ड सेल्स, और गार्ड सेल्स क्या काम करती है, स्टोमेटा को बंद करने की और खोलने का काम करती है। कोई कोई प्लांट होता है जो रात में ऑक्सीजन लेते हैं, जिनका स्टोमेटा रात में खुलता है, लेकिन कोई प्लांट होते हैं जो दिन में ऑक्सीजन लेते हैं तो उनका जो स्टोमेटा है वो दिन में खुलता है, रात में बंद हो जाता है। तो गार्ड सेल्स ये काम करवाती है, ठीक है। तो एक इस, इसी के साथ में अपना जो epidermis वाला पार्ट है वो खत्म होता है, और यहाँ पर अपन epidermis को भी खत्म करते हैं, और अगली वीडियो में अपन कॉम्प्लेक्स टिश्यू में एक्साइलम और फाइलम को देखेंगे। तो thank you for watching this video. आप वीडियो को आप अभी तक देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना और कमेंट में जरूर बताना कि कमेंट मतलब वीडियो कैसी लगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग, और कल की कमेंट के लिए मैं आपको थैंक यू करना चाहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।